दूनिया में दूद चाहे किसी का भी हो वो आमतोर पर सफेध ही होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा जानवर भी है जिसका दूद सफेध नहीं बलकि काला होता है दूद सफेध होता है जिसके लिए दूद सफेध या दूद जैसी सफेधी मुहावरे का भी इस्तमाल किया जाता है हलाकि करे लोग इस बास से अंजान होते हैं कि एक जानवर ऐसा भी है जिसका दूद काला होता है काला दूद सुनकर आप चौक गए होंगे और सोच रहे होंगे कि एक तो दूद उपर से काला फिर काला है तो दूद कैसे दरसल हम दूद की ही बात कर रहे हैं जी हाँ अमूमन गाए भैस बकरी जैसे जादते जनवरों का दूद सफेद ही होता है हाला कि दुनिया में एक जनवर ऐसा भी है जिसका दूद काला ही होता है इस अनोके जनवर का रंग काला तो है ही साथ ही इसका दूद भी काला होता है दरसल हम किसी और नहीं बल्कि मादा काले गैंडे की बात कर रहे हैं मादा ब्लाक राईनोसेरोस का दूद काला होता है इनहें अफ्रीकी काला गेंड़ा भी कहा जाता है कई मीडिये रिपोर्ट्स ये दावा करती हैं कि काले मादा गेंड़े में बसा इस्पेक्ट्रम पर सबसे मलाइदार दूद होता है हाला कि दिक्ता ये काला ही है